So hey everyone, welcome to my channel. तो कैसे हो सब लोग? तो आई होप सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो काफी सारे लोग इतने ज्यादा परेशान हैं practical के लिए कि यार आखिर practical में होता क्या है और एक्चुअल में वो एक्सटर्नल आएंगे तो किस तरीके से क्वेश्चंस पूछने वाले हैं, क्या हमें Full Marks मिल पाएंगे कि नहीं, अगर practical कॉपी कंप्लीट नहीं रही तब क्या होगा। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो practical के लिए बहुत ज्यादा घबरा रहे हो, चाहे आपका सब्जेक्ट कुछ भी हो, जिसका भी practical होने वाला है। ये वीडियो काफी ज्यादा बेनिफिशियल आप सब लोग के लिए होने वाला है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस तरीके का मजेदार कंटेंट मैं आप लोग के लिए रेगुलरली लाता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि Unacademy का आइकॉनिक और प्लस के सब्सक्रिप्शन के रेट बढ़ने वाले हैं। तो अगर आप लोग चाहते हो टर्म टू के पर्सपेक्टिव से डेडिकेटली प्रिपरेशन करना या फिर Unacademy के साथ अपनी Class 12 की जर्नी को स्टार्ट करना, तो आप लोग जल्द से जल्द Unacademy का सब्सक्रिप्शन प्लान ले लीजिए, सो दैट आप लोग को कम दाम में आप लोग को यार पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन मिल सके। और उसमें भी अगर आप लोग को स्पेशली टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कोड ZAKI Zaki use कर लेना, सो दैट आप लोग को टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और जल्द से जल्द कर लो क्योंकि बहुत जल्दी प्राइस हाइक होने वाले हैं। सो डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोग को लिंक दे दिया हूं, जाके आप लोग Unacademy का सब्सक्रिप्शन प्लान कर सकते हो अगर आप लोग चाहते हो Unacademy के साथ अपनी जर्नी को स्टार्ट करना। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। काफी सारे लोग बहुत ज्यादा परेशान है practical रिलेटेड और काफी सारे लोग के मैसेजेस आ रहे थे कि भैया इसके ऊपर एक डेडिकेटली वीडियो बना दो। एक चीज समझने वाली बात यह है आप सभी लोग को और ध्यान देना है कि practical के जो मार्क्स है, जो 15 मार्क्स आप लोग को टर्म टू में मिलने वाले हैं, ओवरऑल हम लोग माने अगर term two plus term one को मिला के तो 30 मार्क्स का आप लोग का practical रहने वाला है। और ये काफी ज्यादा गेम चेंजर होता है, आप सभी लोग जानते हो। अगर आप लोग को यार 15 मार्क्स अगर मिल जाते हैं, एड ऑन हो जाते हैं आप लोग के टर्म टू में, 35 मार्क्स का तो आपको थ्योरी देना है, 15 मार्क्स अगर फुल ऑन मिल जाते तो आप लोग की मार्कशीट में कहीं ना कहीं इंक्रीमेंट हो जाएगा। और कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं जिनके मार्क्स थ्योरी में अच्छे नहीं आ रहे, लेकिन यार practical के मार्क्स उनको बचा लेते हैं और उनके बहुत अच्छे मार्क्स बन जाते हैं Class 12 में। तो practical काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट हो जाता है सभी लोग के लिए। तो यार कैसे आखिर practical में मैक्सिमम मार्क्स लाए, इसके पीछे का क्या ब्रह्मास्त्र है? तो सीधी सिंपल बात, मैक्सिमम स्कूल्स में हमारे इंडियन सोसाइटी का ये रियलिटी है कि मैक्सिमम स्कूल्स में जितने भी मार्क्स है practical के वो आप लोग के टीचर ही अलॉट करते हैं। मतलब कि ये कि आप लोग कुछ भी कर लो, कितना भी अच्छा आप लोग का चले जाए या कितना भी बुरा आप लोग का practical चल जाए, मैक्सिमम लोगों को बहुत अच्छे ही मार्क्स स्कूल की तरफ से मिलते हैं। मेरे खुद के स्कूल में भी कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनको कुछ पढ़ना नहीं आता था, उन लोग का नॉलेज बिल्कुल एकदम जीरो बटा सन्नाटा था, उसके बावजूद भी उनको बहुत अच्छे practical में मार्क्स मिले थे। तो ये चीज याद रखो कि practical में आप लोग को बहुत अच्छे ही मार्क्स मिलने वाले, चाहे आप लोग का practical कैसा भी जाए। देखो कुछ चीजों में प्रॉब्लम क्रिएट होती है, जैसे कि practical फाइल बनाना है कि नहीं बनाना, डेफिनेटली यार ये कुछ चीजें मैंडेटरी है, इनको आप लोग को करना जरूरी रहता है। जैसे कि जो भी सब्जेक्ट का आप लोग का प्रैक्टिकल है उसकी प्रैक्टिकल फाइल बना लो, असाइनमेंट बना लो, ये जो भी आप लोग को एक्टिविटी दी जा रही है उन सबको कंप्लीट कर लो अच्छे से, नीट एंड क्लीन। मतलब क्या दिखाने को आप लोग को हो जाना चाहिए कि आप लोग का जो भी वर्क है वो कंप्लीट है। और जो दूसरा पहलू निकल के आता है प्रैक्टिकल का वो ये है कि वाइवा। वाइवा में काफी सारे लोग इतने ज्यादा परेशान रहते हैं कि आखिर वो वाइवा में क्या पूछ लेगा हमसे, कहीं हमसे वो बन भी पाएगा कि नहीं, अगर नहीं बन पाया तो क्या मार्क्स कट जाएंगे, आखिर क्या होने वाला। तो सीधी सिंपल बात समझो, अगर आप लोग को बनता है तो बहुत अच्छी बात है, कहीं ना कहीं आप लोग को भी एक सेल्फ सेटिस्फेक्शन रहेगा कि नहीं यार मेरा प्रैक्टिकल बढ़िया गया था। और कई लोग को अगर नहीं भी बनता है तो डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। एट द एंड जो प्रैक्टिकल लेने आया है वो मार्क्स नहीं फिल करने वाला है। मैक्सिमम क्या 90% चांसेस ऐसे रहते हैं कि स्कूल के टीचर्स ही आप लोग के मार्क्स देने वाले रहते हैं। तो बेटर है आप लोग अपने स्कूल के टीचर से ज्यादा अच्छे अपने बनाने की कोशिश करो, क्योंकि कहीं ना कहीं वही आप लोग को मार्क्स देने वाले हैं। और एक चीज समझो, अगर आपके स्कूल से अच्छी भी नहीं बनती है बट फिर भी आप लोग को बहुत तगड़े ही मार्क्स मिलते हैं, ये चीज याद रखो। जैसे 30 मार्क्स का अगर प्रैक्टिकल रहता है ऑन एन एवरेज दोनों को मिला के term 1 term 2 को, तो हर किसी को यार लगभग 25 तो मिनिमम मिल ही जाते हैं, मैक्सिमम 30 तक के भी आप लोग अचीव कर सकते हो। तो इस चीज में फोकस करो और ज्यादा परेशान मत हो, क्योंकि प्रैक्टिकल के मार्क्स कहीं ना कहीं आप लोग के हाथ में ना ज्यादातर नहीं रहते। जो हाथ में मार्क्स है वो क्या है, वो आप लोग के term 2 के मार्क्स है, जो थ्योरी मार्क्स है 35 मार्क्स है। तो जो 15 मार्क्स है उसके लिए आप लोग दौड़ने की कोशिश मत करो उसके पीछे, जैसा हो सकता है जितना अच्छा जा सकता है प्रैक्टिकल को जाने दो, और अगर अच्छा नहीं जाता तो डरने की जरूरत नहीं है। 35 मार्क्स के ऊपर आप लोग ध्यान दो, क्योंकि वो फुल्ली आप लोग पे डिपेंड करते हैं। और फोकस करो अपने थ्योरी पोर्शन की तरफ। तो अभी काफी ज्यादा वक्त है आप लोग के पास, काफी सारे लोग ऐसे होंगे जिनका प्रैक्टिकल हो चुका होगा और वो लोग ये टेंशन में होंगे कि कितने मार्क्स मिलने वाले, तो याद रखो अच्छे ही मार्क्स मिलने वाले हैं सब लोग को। और यार ऐसा तो नहीं है ना कि आप लोग फर्स्ट टाइम वाइवा वगैरह दे रहे हो, क्लास 10th में भी तो आप लोगों ने दिए होंगे ना बोर्ड्स, उस टाइम पे भी था, तो यार क्यों इतना परेशान हो रहे हो, उस टाइम पे भी अच्छे मार्क्स मिले थे, इस बार भी अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, तो बिल्कुल परेशान मत हो, जो अपने हाथ में उसको बेटर बनाने की कोशिश करो। सो आई होप ये वीडियो काफी ज्यादा लोगों के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहा होगा, क्योंकि जो रियलिटी है वो मैंने बताया। अगर मैं चाहता तो इस वीडियो को 20 मिनट भी खींच देता, लेकिन कोई मतलब नहीं था, टाइम की बर्बादी होती, उसके अलावा कुछ भी नहीं। जो फैक्ट है वो यही है कि स्कूल वाले ही नंबर देने वाले हैं। ध्यान दो अपनी मेन प्रिपरेशन पे जो आप लोग के हाथ में है, और उसके लिए अच्छी जर्नी स्टार्ट करो, फटाफट पढ़ना चालू करो, वन शॉट वन शॉट देखना चालू करो, साथ में प्रैक्टिस जितने बार हो सकते हो उतने बार करने की कोशिश करो। इसी के साथ साथ आप लोग अपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे मैंने आप लोग के लिए फिजिकल एजुकेशन कंप्लीट करवा चुका हूँ, इंग्लिश का कोर्स बहुत जल्दी आने वाला है, फिजिक्स का कोर्स स्टार्ट हो चुका है term 2 के पर्सपेक्टिव से, वन शॉट सीरीज जो सभी लोग के लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी। आई बटन पे जाके आप लोग सारे के सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। और इसी के साथ साथ यार बहुत सारा फ्री कंटेंट भी आप लोग के लिए हर तरफ रखा हुआ है, चाहे किसी भी यूट्यूब चैनल से देखो, कहीं से भी देखो, लेकिन पढ़ाई चालू कर दो यार। थ्योरी मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वही आप लोग के फ्यूचर को डिसाइड करने वाला है। सो एक सेकंड चांस है आप लोग के पास, अगर term 1 का पेपर अच्छा नहीं गया तो term 2 को बेटर बनाने की कोशिश करो और अपनी पूरी जान लगा डालो। सो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे, मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय। पढ़ाई करते रहो, सदा सेक्सी रहो मेरे स्टूडेंट्स, मेरी जान, बाय बाय।